पटना में जब नित्यानंद राय ने यादवों का जुटान कराया, तब लालू यादव ने नित्यानंद राय को ये कहा कि देखो, तुम्हारी हैसियत बस इतनी है कि हम अपने बड़े बेटे को तुम्हारे खिलाफ चुनाव मैदान में उतार दे तो वो तुमको चुनाव हरा देगा। और अब लालू प्रसाद यादव ने एक तरीके से ये संकेत दे दिया है कि उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव चुनाव लड़ेंगे और चुनावी मैदान में वो उतरने वाले हैं, क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव और चुनावी मैदान में सभी लोग उतरने की तैयारी कर रहे हैं। इसी क्रम में लालू परिवार से कौन उतरेगा, सबकी निगाहें ये देख रही थी कि इस बार कौन मैदान में उतरने वाला है। मीसा भारती तो उतरेंगी ही, लेकिन और कौन लालू परिवार से चुनावी मैदान में उतरेगा। तो एक तरीके से लालू प्रसाद यादव ने यह संकेत दिया कि तेज प्रताप यादव भी चुनावी मैदान में उतरेंगे। और अब कहां से उतरेंगे इसी पर चर्चा करेंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि लालू प्रसाद यादव ने एक तरीके से संकेत दिया, कहा कि नित्यानंद राय की हैसियत बस इतनी है कि उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव अगर मैदान में उतर जाए तो तेज प्रताप यादव जो हैं वो नित्यानंद राय को चुनाव हरा सकते हैं। तेज प्रताप यादव का इतना बोलबाला है। और लालू प्रसाद यादव ने एक तरीके से बिहार की जनता को ये संकेत दिया कि बेटा तेज प्रताप मैदान में उतरने वाला है। उन्होंने तेज प्रताप यादव को लेकर ये बातें कही और तेज प्रताप यादव ने भी छपरा में जाकर एक तरीके से इशारा कर दिया कि वो भी हो सकता है कि सारण लोकसभा सीट से चुनाव लड़ ले, लेकिन नित्यानंद राय तो उजियारपुर लोकसभा सीट से सांसद हैं। तो एक तरीके से ये देखा जा रहा है और कहा भी जा रहा था कि लालू परिवार ये प्रयास कर रहा है कि उजियारपुर से भी उस, उस परिवार से कोई ना कोई सदस्य जो है वो चुनाव लड़े। सारण लोकसभा सीट, उजियारपुर लोकसभा सीट और पाटलिपुत्र लोकसभा सीट। तो ऐसे में जो रीतलाल यादव हैं जो कि राजद के विधायक हैं और एक तरीके से अगर देखा जाए तो पाटलिपुत्र लोकसभा में उनका बोलबाला अच्छा खासा है। तो हो सकता है कि लालू प्रसाद यादव ने ये प्लान बनाया कि मीसा भारती को सारण में शिफ्ट कर दिया जाए और तेज प्रताप यादव अगर सारण में मन बना रहे हैं तो उनको उजियारपुर में शिफ्ट कर दिया जाए और उजियारपुर से उनको चुनाव लड़ाकर ये दिखाया जाए नित्यानंद राय को कि देखिए आपकी हैसियत कितनी है। आपकी हैसियत इतनी है कि अगर तेज प्रताप यादव जो कि 2015 में राजनीति में प्रवेश किए वो मैदान में उतर गए तो आप चुनाव हार गए। और ये दिखाने के लिए लालू प्रसाद यादव ऐसा बोल रहे हैं। नित्यानंद राय गृह राज्य मंत्री हैं और उनको इस तरीके का बात बोला गया। इसके पहले नित्यानंद राय के निशाने पर तेजस्वी यादव थे। तेजस्वी यादव से लगातार उनकी अनबन होते रहती थी, लेकिन नित्यानंद राय ने पटना में यादवों का जुटान कराकर ये दिखा दिया कि यादवों के नेता हम बन चुके हैं। और उसके अगले दिन लालू प्रसाद यादव भी एक कार्यक्रम में शामिल होते हैं और वहां पर कहते हैं कि कहां पर यादवों का जुटान हुआ था, अरे कौन जुटाया था, अरे उसकी कोई हैसियत है, उसकी बस इतनी हैसियत है कि तेज प्रताप को उतार देंगे तो चुनाव हार जाएगा। और अब एक तरीके से Tejpratap Yadav को ये इशारा मिल गया है कि लोकसभा की तैयारी करो, तुमको लोकसभा का चुनाव लड़ना है। और तेजप्रताप यादव पहले भी मन बना चुके हैं कि उनको सारण से चुनाव लड़ना है, लेकिन लालू यादव नहीं चाहते हैं कि तेजप्रताप यादव सारण से चुनाव लड़े, इसीलिए तेजप्रताप यादव को एक तरीके से इशारा किया गया कि आपको सारण नहीं बल्कि उजियारपुर में मेहनत करना है। उजियारपुर में नित्यानंद राय जो है वो वहां के सांसद हैं, तो आपको उजियारपुर में मेहनत करना है और नित्यानंद राय को चुनाव हराना है। और अब तेज प्रताप यादव जो है वो लग गए हैं, वो सारण को भूल चुके हैं और उनके दिमाग में अब उजियारपुर घूम रहा है कि किसी तरीके से उजियारपुर में हमको नित्यानंद राय को चुनाव हराना है। और अब आगे देखिए क्या होता है, लालू परिवार से कौन-कौन चुनावी मैदान में आता है। ऐसे तो ये फाइनल हो चुका है कि मीसा भारती और तेज प्रताप यादव लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। और अब आगे देखिए और कौन-कौन सदस्य सामने आते हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.